हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं aadarsh yuwa academy। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लेकर आए हैं because का प्रयोग, यानी कि हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि because का प्रयोग आपको कैसे करना है। मैं फ्रेंड्स आपको बता दूं कि because का प्रयोग करना बहुत ही आसान है। आपको कुछ बातों का ख्याल रखना है जो हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो चलिए देखते रहिए इस वीडियो को लास्ट तक। यहाँ फ्रेंड्स आप देखें कि जो because है उसका जो भावार्थ होता है हिंदी में वो होता है क्योंकि या चूँकि। और because जैसा कि आप जानते हैं कि एक कंजंक्शन है और कंजंक्शन का मतलब होता है संयोजक, यानी कि ऐसे शब्द जो दो फ्रेजेस या दो क्लासेस या दो सेंटेंसेस को जोड़ने का काम करते हैं उसे हम संयोजक या कंजंक्शन कहते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि हमें because का प्रयोग करने से पहले हमें किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख लें कि नंबर एक, because का प्रयोग हमेशा दो सेंटेंसेस या दो फ्रेजेस या दो क्लासेस के बीच में होता है। Because का प्रयोग हमेशा रीजन या कॉज बताने वाले सेंटेंस के पहले होता है। तीसरा चीज़, because के पहले कभी भी कॉमा यूज नहीं करना है। तो तीन ये खासियत है और अगर आप इनको ख्याल रखते हैं तो जो because का जो यूज है वो कभी भी आपका गलत होने वाला नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर एग्जाम्पल के माध्यम से कि हम कैसे because का यूज करेंगे। यहाँ फ्रेंड्स आप देख लें, पहला एग्जाम्पल है I can not go out, मैं बाहर नहीं जा सकता। इट इज़ रेनिंग, दूसरा जो सेंटेंस है वो है इट इज़ रेनिंग, बारिश हो रही है। तो इसके बीच हमें because का प्रयोग करना है, तो हम कैसे करेंगे। तो यहाँ फ्रेंड्स आप देखिए कि जो मुख्य कारण है वो है बारिश होना, यानी कि बारिश होने की वजह से बाहर नहीं जा सका। तो यहाँ पर जहाँ बार जिस सेंटेंस में बताया जा रहा है कि बारिश हो रही है उसके पहले हमें because का प्रयोग करना है और दो सेंटेंस को जोड़ देना है। तो यहाँ पर देखिए I can not go out, मैं बाहर नहीं जा सकता, because क्योंकि इट इज़ रेनिंग, बारिश हो रही है। अगला सेंटेंस आप यहाँ पर देख लें, यहाँ पर है he can not work hard, my father has grown old. He can not work hard, वह कठिन परिश्रम नहीं कर सकते। My father has grown old, मेरे पिता बुढ़े हो गए हैं या बुढ़े हो चुके हैं। तो यहाँ पर देख लें, हो जाएगा he can not work hard because क्योंकि my father has grown old, क्योंकि मेरे पिताजी बुढ़े हो चुके हैं। अगला सेंटेंस यहाँ पर देख लें, हमें कैसे यूज करना है। I can not attend the class, I was late, मैं क्लास अटेंड नहीं कर सकता क्योंकि मैं लेट था।
तो यहाँ पर हो जाएगा I cannot attend the class because I was late, मैं क्लास अटेंड नहीं कर सकता क्योंकि मैं लेट था। तो ये फ्रेंड्स आप देख लीजिए कि इस तरह से आपको because का प्रयोग करना है, बहुत ही सिंपल है। और because हमेशा उस सेंटेंस के पहले लगता है जिसमें कारण दिया हुआ होता है। जैसे यहाँ पर देख लें, मैं क्लास अटेंड नहीं कर सकता because I was late, क्योंकि मुख्य कारण यह है कि वह लेट था, मैं लेट था। जहाँ पर हमने जहाँ पर मैं लेट था बताया है उसके पहले हमने because का प्रयोग किया है। मेरा मानना है कि ये जो प्रयोग है because जो एक कंजंक्शन है उसका यूज करना आपको भली भांति आ गया होगा। यदि फ्रेंड्स कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपको तुरंत उसका रिप्लाई देंगे। और यदि ये वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने मित्रों के साथ में शेयर कर दीजिए, अपने व्हाट्सएप के माध्यम से या आप फेसबुक के माध्यम से आपके जो मित्र हैं उनको ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। मेरा मानना है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। फ्रेंड्स, इस वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।